हेलो एवरीवन, मैं क्लिमा और आपका welcome है मेरे किचन Mariam kitchen Mariam में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही यूनिक सी चिकन की रेसिपी, जिसे बहुत ही हम रेयरली बनाते हैं। तो इसका नाम है chicken Rara. तो चलिए चलते हैं इसे बनाने और देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें, जिससे आपको मेरी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। chicken Rara बनाने के लिए हमने यहाँ ले लिया है 500 ग्राम चिकन। मैंने को बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है और ये पकने के लिए पूरे तरीके से तैयार है। और यहाँ मैंने ले लिया है 250 ग्राम के करीब चिकन का कीमा। तो आप जितना चिकन लें सेम उसकी आधी क्वांटिटी का कीमा यूज़ करें। और हमने यहाँ ले लिया है 250 ग्राम के करीब प्याज। प्याज को मैंने बहुत ही बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं ये कितनी ही बारीक है। तो ऐसे आप इसे कट कर लें। और मैंने यहाँ ले लिया है दो मीडियम साइज की टमाटर। टमाटर को मैंने रफली चॉप किया है। यहाँ मैंने फ्रेश दही ले ली है, आधे कप के करीब मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। दही में लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। और यहाँ मैंने तीन बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है। यहाँ मैंने घर की दूध की मलाई ले ली है, आधे कप के करीब है। आप चाहे तो अमूल की Fresh cream का भी यूज़ कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच ज़ीरा ले लिया है। नमक हम अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। यहाँ मैंने ले लिया है दो बड़े चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे। और मसालों में हमने यहाँ ले लिया है आधी छोटी चम्मच ज़ीरा, आधी छोटी चम्मच काली मिर्चें, दो से तीन लौंग ले ली है, दो से तीन इलायची ले ली है मैंने, दो बड़ी इलायची ले ली है और एक दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है। और यहाँ मैंने फ्रेश धनिया ले लिया है, आप चाहें तो पुदीना भी ले सकते हैं। तो हमने यहाँ जो सारे खड़े मसाले लिए थे हम इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे आधे से एक मिनट के लिए, गैस को ऑफ कर देंगे। अब इन मसालों को हम हल्का सा क्रश कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं एक पाउडर फॉर्म में आ चुका है। चिकन को हम यहाँ मैरिनेट कर लेते हैं। तो हम इसमें डाल देंगे दही, क्रश किया हुआ यहाँ मैंने जो पाउडर बनाया हुआ था मसालों का वो डाल देंगे, लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक हम अपने स्वादानुसार डाल देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इन सब सारी चीज़ों को हम अच्छे से चिकन में मिक्स कर लेंगे और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। गैस ऑन करके गैस में मैंने एक पैन रख दिया है। हम इसमें पाँच से छः बड़े चम्मच तेल डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। तेल यहाँ हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम इसमें डाल देंगे खड़ा ज़ीरा, साथ में हम डाल देंगे कटी हुई प्याज और इसे फ्राई करेंगे। प्याज को हमने दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई टमाटर, साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए। तो नमक को हम टमाटर में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
एक दो मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ हमारा टमाटर अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चिकन जो हमने मैरिनेट करके रखा था। इसे हम अच्छे तरीके से चिकन को मसालों में मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमने चिकन को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और इसे हम कवर करके पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। पाँच से सात मिनट बाद यहाँ हम ढक्कन हटाएंगे तो यहाँ हमारा चिकन अच्छे तरीके से पक रहा है। चिकन में हम अपने ये चिकन का कीमा डाल देंगे और इसे हम अच्छे तरीके से चिकन में मिक्स कर लेंगे। और यहाँ हमने इसे मिक्स कर लिया और अब हम इसे कवर करके पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे और पका लेंगे। पाँच मिनट बाद यहाँ हमने कवर हटाया है तो यहाँ हमारा चिकन और कीमा दोनों अच्छे तरीके से पक रहा है। और यहाँ आप देख सकते हैं चिकन से हमारे जो तेल है वो अच्छे से किनारों पे नज़र आने लगे हैं। मसाला अच्छे तरीके से पूरा भुन चुका है। तो हम इसमें डाल देंगे तीन हरी मिर्चें और थोड़ा सा मैंने यहाँ धनिया डाल दिया है, इससे अरोमा बहुत अच्छी आती है। इसे हम मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे एक कप के करीब पानी। तो यहाँ मैंने एक कप पानी डाल दिया है, आप अपनी कंसिस्टेंसी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये हमने इसे मिक्स कर लिया है और इसे हम कवर करके पाँच मिनट और पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। पाँच मिनट बाद यहाँ हमने ढक्कन हटाया है तो यहाँ हमारा चिकन अच्छे तरीके से पूरा पक चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मलाई जो हमने रखी हुई थी वो हमने इसमें डाल दिया है। मलाई को हम अच्छे तरीके से चिकन में मिक्स कर लेंगे और ये आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है पूरा। तो हम इसे दोबारा कवर करके दो या तीन मिनट और पकने देंगे। तो दो मिनट बाद यहाँ हमने ढक्कन हटाया है और ये आप देख सकते हैं हमारा chicken Rara बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही स्पाइसी बना है। तो ये आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और अब हम इसमें डाल देंगे धनिया और अब हम इसे मिक्स करके एक सर्विंग प्लेट या बाउल में निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए। तो यहाँ हमने इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। तो आप ये देख सकते हैं ना कितना ज़्यादा स्पाइसी लग रहा है देखने से ही और बहुत ही ज़्यादा ये डिलीशियस बना भी है। तो यहाँ हमारा chicken Rara बन के रेडी हो चुका है। आप इसे नान, कुलचे, पुलाव के साथ खा सकते हैं। अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल न जाएँ।